हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मिसबा ऑल स्टडी चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं अनुच्छेद से संबंधित टॉप 40 क्वेश्चन आंसर्स, जो कि हर एक परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद उनतालीस में। अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय ने इंटरनेट की पहुंच को मौलिक अधिकार घोषित किया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 19 में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद सत्तावन। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, यह है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 14 से 18 में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 17 में उपबंध किया गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अस्पृश्यता उन्मूलन का। अगला प्रश्न है, दुधारू पशुओं के संरक्षण से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 48। अगला प्रश्न है, कानून की नज़र में सब समान है, यह किस अनुच्छेद में आता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 14 में। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति पर महाभियोग से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद इकसठ। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, तीन सौ पचानवे। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि वह बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद तीन सौ बावन। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद बावन में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 143 में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कुछ रेट निकालने की उच्च न्यायालय की शक्ति के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 226 में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 155 में।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अपने पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के किसी व्यक्ति के अधिकार को संरक्षण देता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 21। अगला प्रश्न है, जीवन की सुरक्षा और व्यक्तिगत स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में आता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 21। अगला प्रश्न है, जीएसटी किस संविधान संशोधन के तहत संविधान में जोड़ा गया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 101 के तहत। अगला प्रश्न है, वित्तीय आपातकाल किस अनुच्छेद में आता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 360 के तहत। अगला प्रश्न है, चौवालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 1978 में। अगला प्रश्न है, वित्त आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 280 के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में ग्राम पंचायतों के संगठन हेतु निर्देश के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 40 के तहत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्यों के निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तीन में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 112 के तहत। अगला प्रश्न है, चुनाव आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थापित किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 324 के तहत। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद इकसठ के तहत। अगला प्रश्न है, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां। अगला प्रश्न है, वर्तमान समय में भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां।
अगला प्रश्न है, बोलने का अधिकार किस अनुच्छेद में आता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 19 में। अगला प्रश्न है, आकस्मिक निधि किस अनुच्छेद में आता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के तहत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्री परिषद के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद एक के तहत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 110 के तहत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विधि के समक्ष समता के बारे में बताया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 14 के तहत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद चौंसठ के तहत। अगला प्रश्न है, वित्त विधेयक के बारे में विशेष उपबंध किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 117 के तहत। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस भाग एक के तहत। अगला प्रश्न है, कौन सा अनुच्छेद संसद के दो अधिवेशन के बीच छह माह के अंतराल अनुच्छेद तिरसठ में की अनिवार्यता का उल्लेख करता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद पिचासी। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तिरसठ। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल मिसबा ऑल स्टडी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।